Question number eighth, fifteen metre भुजा वाले एक वृत्ताकार घास के मैदान के कोने पर लगे खूंटे से घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी से बांधा गया। अब ये ध्यान रखना, पाँच मीटर क्या हो गया, रेडियस हो जाएगा। आकृति एक, मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करो जहां घोड़ा घास चर सकता है। अब रस्सी बांधी है, अब ये डायग्राम देखिए, ये दिया हुआ है, यहाँ पे इन्होंने फिगर बनाई हुई है और ये एरिया जो है इसका हमने क्षेत्रफल निकालना। इतना ही चर सकता है जितने घोड़ा इतने में घूम सकता है। दूसरे में क्या, चरे जा सकने वाले क्षेत्र में वृद्धि यदि घोड़े की रस्सी को पाँच मीटर से दस मीटर कर दिया जाए तो कितनी होगी। अगर इसकी रस्सी दस मीटर कर दी जाए तो कितना एरिया होगा। A horse is tied to a peg at a one corner of a square shaped grass field of fifty metre. अब ये फिफ्टीन मीटर है ये टोटल, ये भी ध्यान रखना आपने, ठीक है। और फाइव मीटर लॉन्ग इसकी रोप है। हमारे पास एरिया निकालने का बड़ा आसान सा तरीका है। हमने क्या करना, देखिए एंगल हमारे पास दिया हुआ है क्योंकि स्क्वायर है, एंगल कितना आ जाएगा नाइन्टी डिग्री। एंगल कितना आ जाएगा बच्चों हमारे पास नाइन्टी डिग्री, ठीक। और रेडियस कितना है, जितनी उसकी रस्सी है, त्रिज्या जो है उतनी होएगी। और कितनी है वो रस्सी, फाइव मीटर। यहाँ देखिए पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर use करनी है हमने। क्या यूज़ करना है, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर। First में क्या निकालना, area of that part of the field in which the horse can graze, graze, area of grazing field. क्या फार्मूला लगेगा, theta upon three sixty pi r square. Theta कितना है नाइन्टी अपॉन थ्री सिक्सटी, पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर है, इंटू फाइव इंटू फाइव। नाइन्टी की जीरो, थ्री सिक्सटी की जीरो कट की, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। अब फोर से इसको, टू से इसको कट किया और टू से वन पॉइंट फाइव सेवन आ गया है। अब इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, देखिए टू टू ज़ा ट्वेंटी फाइव और इसको ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए सबसे पहले ट्वेंटी फाइव को सेवन से किया वन सेवेंटी फाइव और ये one twenty five, twenty five five ज़ा वन ट्वेंटी फाइव, इसको प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास वन फोर्टी टू, फोर्टीन बचा और ट्वेंटी फाइव और फोर्टीन ये हो जाएगा हमारे पास थर्टी नाइन अपॉन, तो कैलकुलेट कर लेंगे, यहाँ पॉइंट आ गया हमारे पास टू वन जा टू वन जा टू, वन लेफ्ट, टू नाइन जा एटीन, फिर वन लेफ्ट, सिक्स टू फाइव, ये आ गया nineteen point six two five metre square. अब वो कहते हैं अगर रस्सी को बढ़ा दिया जाए, आर कितना कर दिया अब टेन मीटर कर दिया, तब एरिया कितना हो गया, इन सेकंड कंडीशन, दूसरी कंडीशन में एरिया देखो कितना हो जाएगा। दूसरी स्थिति में area, area of grazing field, ठीक है, कितना हो जाएगा देखिए, फार्मूला वही है हमारे पास, theta upon 360 pi R square. बस अब फर्क क्या है यहाँ पे बच्चों, हमारे पास आर जो है अब 10 हो जाएगा, ठीक है। नाइन्टी की जीरो थ्री सिक्सटी जीरो से कट गई, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, जीरो से हंड्रेड की ज़ीरो कटी, इस टेन की ज़ीरो हंड्रेड से कटी, और हमारे पास आ जाएगा ये टू, ये आ गया one point five seven, sorry point नहीं रहेगा ये, क्या आ जाएगा one fifty seven upon two, कितना आ गया ये one fifty seven upon two. Calculate कर लेंगे इसको, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन एट जा सिक्सटीन पॉइंट फाइव मीटर स्क्वायर। उन्होंने पूछा है कि कितना एरिया बढ़ेगा, यानी कि इंक्रीज्ड एरिया, इंक्रीज्ड एरिया, बढ़ा हुआ क्षेत्रफल कितना बढ़ेगा, 78.5 माइनस 19.625, ठीक है, दोनों को लेस कर देंगे और लेस करके देखिए, इसको लेस करने का तरीका बता देते हैं, 78.5 19.625। अब यहाँ ज़ीरो लगानी पड़ेगी, ध्यान रखना, ये बच्चे कई बार भूल जाते हैं और गलत कर बैठते हैं इसको। और ये हमारे पास आ जाएगा जी एट और ये आ गया फाइव, आ जाएगा हमारे पास 58.875 मीटर। अलग रस्सी उसकी फाइव मीटर से टेन मीटर कर दी जाए तो एरिया कितना जाएगा। यहाँ देखिए हम हिंदी में लिखना भूल गए थे, वो भी लिख देता हूँ, घोड़े द्वारा चरे जा सकने वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल, घोड़े द्वारा चरे जा सकने वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल, ये हमने लिखना था, ये याद नहीं रहा था शुरू में, ये गलती रही है, तो आपने ध्यान रखना हिंदी मीडियम वालों ने। यहाँ पे भी ये आ जाएगा घोड़े द्वारा चरे जा सकने वाले क्षेत्र का क्षेत्रफल, यहाँ लिखा हमने बढ़ा हुआ क्षेत्रफल। ये हमारा आठवां क्वेश्चन।